इस सेशन में भी हम पढ़ेंगे कि components of therapeutic communication क्या होते हैं तो आज का topic है components components of therapeutic communication यह आज का topic है तो इसको भी shortcut में अगर याद करना है तो जो components है वो four components है हमारे पास जो की है जिसको याद करने के लिए यह shortcut है that's grew तो यहाँ क्या है G से है genuineness R से है rapid E से empathy and W से warmth तो यह है components कि आप जब भी एक communication आप कर रहे हो तो कौन-कौन से components होने चाहिए उस communication में तो यह चार चीजे है genuineness, rapid, empathy and warmth तो यह हम कैसे use करते है मैं बताती हूँ किसी भी conversation में सबसे पहली चीज जो होनी चाहिए वो है genuineness genuineness का मतलब यह है कि जब भी आप किसी से communication कर रहे हो जब भी आप किसी से बात कर रहे हो भले ही वो आप information gather करने के लिए बात कर रहे हो और बहुत ही natural लगना चाहिए कि आप एक natural तरीके से उनसे conversation करना चाहते हैं उनका जो भी past में जो भी medical history रहा है या फिर उनकी अभी की जो भी medical history है या फिर जो भी चीज से वो suffer कर रहे हैं आप उनके साथ बहुत जादा empathize करते हो आप उनकी सारी situation समझते हो और जो भी conversation होना चाहिए वो बहुत genuine होना चाहिए बहुत natural होना चाहिए तो इसलिए यहां पर सबसे पहला word जो हम use कर रहे हैं वह है genuineness next आता है rapid, rapid का मतलब होता है कि communication जो अच्छे से communication कर पाना बिना किसी hesitation के या बिना किसी और चीज को लाय हुए उस चीज को हम rapid बोलते हैं बहुत एक अच्छा free flowing जो communication होता है उस चीज को हम rapid बोलते हैं तो rapid जो है जब भी आप किसी से communicate कर रहे हो वो communication जो है वो बहुत जैसा मैंने पहले बोला वो बहुत natural होना चाहिए free flowing होना चाहिए ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप किसी motive के साथ उनसे बात कर रहे हैं और सामने वाले को भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये कुछ information लेने के लिए ही बस मुझसे बात कर रहे है otherwise कोई और reason नहीं है बात करने का ऐसा नहीं लगना चाहिए next is empathy empathy का मतलब है कि जो भी patient feel कर रहा है आपको ऐसा feeling होना कि मतलब वो जो भी feel कर रहे हैं आप वो feel कर सकते हो उसको हम empathy बोलते है empathize करना मतलब जो भी patient जिस चीज से भी गुजर रहा है उस चीज से हम गुजर चुके हैं या हम भी वो चीज समझते हैं वैसा उनको feel कराना कि आपकी जो भी situation है, हम समझ सकते हैं आपका situation क्या है, हम समझ सकते हैं आपकी feelings क्या है, उस सीज को बोलते हैं empathy और एक conversation में जब भी आप patient से conversation चल रहा है, जब भी आप communicate करते हैं, तो empathy होना बहुत जरूरी है, otherwise वो एक अलग तरीके से conversation हो जाता है, ऐसा न पर उनके emotions को या फिर उनके feelings को hurt नहीं होना चाहिए, next is warmth, warmth हम यहां पर इसलिए use कर रहे है, ताकि patient को ऐसा लगे कि उनका ध्यान रखा जा रहा है, उनकी, मतलब ऐसा निया कि उनको neglect किया जा रहा है, उनका ध्यान रखा जा रहा है, और उनसे बादचीत प्रॉपर तरीके होंगे, उनके जितने भी problems सारे हैं, health related, वो सारी के सारे पर ध्यान धिया जा रहा है, that is warmth, तो यह थे components of therapeutic communication, इसके बाद आता है, phases of therapeutic relationship, जो होता है, कि कितने phases होते हैं, तो हमारा next topic है, phases of therapeutic therapeutic relationship, तो यहां पर हमारे पास चार phases है, सबसे पहले है, pre interaction phase second one is introductory, introductory or orientation phase, orientation phase next one है, walking phase and last one है, termination phase termination phase okay, तो pre interaction phase में क्या होता है, pre interaction phase में, यह phase तब तक का phase होता है, जब जो patient होता है, वो assigned होता है, कि इस particular ward में एक नया patient आने वाला है, तो वो होता है, pre interaction phase pre interaction का मतलब है, interaction से पहले ही, nurse और patient का interaction से पहले वाला जो phase होता है, that is pre interaction phase जिसमें क्या होता है, यह बोला जाता है, कि जो nurses होते हैं, उनको खुद की abilities पहले देखना होता है, कि उनकी ability क्या है, उनकी limitations क्या है, वो कौन-कौन से काम कर सकती है इसमें जो nurses का काम यह होता है, कि वो खुद को ready रखे, खुद को prepare रखे, और patient के आने से पहले, या patient के ward में जाने से पहले, उनके बारे में जितना information वो gather कर सकते हैं, उतना information उनके बारे में gather करना है, और उसके साथी साथ, खुद को ready रखना है, patient से interact करने के लिए, तो यह ह में क्या होता है इसमें पेस्इंट और नर्स जो हैं वह मिलते हैं इंट्रोडजीन उनका होता है इंट्रोड़क्षन करते हैं और औरिंटेशन साथ रख चलते हैं और औरा से आपर यह ऑ Te औरियंटेशन उनका प्रॉपर तरीके से कराना साथी साथ इंट्रोडक्शन देटे टाइम यह भी पता करना कि उनका जो मतलब उनकी बारे में डाटा गैदर करना उनके जो पहले के में इन्फॉमिशन उसको गैदर करने की कोशिश करना नेएटस आता है वहां वहां साथ में काम करना बारे म्यां सीव गांस जब पयेशिंट की केर करती है जो भी उनका डेटी है लाईढनाल करने जो मेडिकेशन प्रोवाइट करने मो उसके बाद अगर कोई ऑधि एक्स्ट्रा काम है उसको लेके IV sets वगेरा गर चेंज करने है cannulas वगेरा चेंज करने है वो सारा काम उसके अलावा उनके बारे में information ग्यादर करना working phase में अच्छे से communicate करने के बाद उनसे उन्हें पता करना है कि कौन से stressors हो सकते हैं या फिर क्या reason हो सकता है इनके problem का अगर stress है तो उसको find out करना की stressor क्या है और कोशिश करना कि उस stress को कम करने की कोशिश करें इसमें nurse और patient दोनों मिलके ये काम करते हैं कि अगर stress है तो उसको कम कैसे कर सकते है या फिर उस से पीछा कैसे चोड़ा सकते हैं लास्ट है termination phase termination phase का मतलब है कि terminate का मतलब यह होता है कि जब patient hospital छोड़ के जा रहा हो मतलब वो या तो healthy हो चुके हैं या तो दूसरे hospital में जा रहे हो तो उस जगे उस particular hospital को छोड़ के जा रहे हो तो वो phase होता है termination phase इसमें nurses को काम यह होता है कि यह ध्यान से देखना कि जितने भी वैलियोबिल आइटम से पेशिंट अपने साथ लेकर जा रहे हैं और जितने भी मतलब मेडिकेशन से प्रॉपर उनको पता है या ने कि कितने डोज लेने हैं या फिर क्या रूटीन है मेडिकेशन लेने का और उसके बाद जो भी पेपर वोग वगेरा है वो हो रहा है या ने वह कंप्लीट है या ने यह सारी चीजें करने के बाद उनको डिस्टार्ज मलता है मतलब जो फेज होता है कि पेशिंट पहले आते हैं इंट्रॉडक्शन होता है साथ में काम किया विद्वर्ण घिओ फेज वर टमीनेशन पर जाहिए जो कि यह ने करें चेज जो यह चाहिए उसमें होनी चाहिए जनुवेननस होना चाहिए पेशिंट को आप इसा नहीं लगना चाहिए कि आप ज्स एक मोटिव के लिए आप उनसे बात कर रहे हैं और जो कॉम्योंडिके तरीका है वो बहुत सही होना चाहिए प्रॉपर में प्रॉपर होना चाहिए एंपथी होना चाहिए मतलब आपको पेशिंट के साथ एंपटाइज करना चाहिए कि वो जो भी फील कर रहे हैं हम समझ सकते हैं ऐसा उनको लगना चाहिए कि आपको उनकी जो भी सिच्वेशन है आप वो समाच सकते हैं साथी साथ warmth होना चाहिए यह warm का मतलब patient को ऐसा लगना चाहिए कि आप उनकी care करते हैं next हमने देगा phases of therapeutic relationship pre interaction मतलब interaction patient और nurse का interaction से पहले वाला जो phase होता है वो है pre interaction phase introductory phase में patient और nurse जो है वो आपस में introduction करते हैं पता लगाने की कोशिश करते हैं कि क्या क्या problems है working phase में जो भी problems हैं उसके लिए treatment provide करना in termination phase में discharge होकर चले जाना तो आज के session में इतना ही I hope आपको यह समझ में आया हो अगर इस से related आपको कोई भी doubt है तो आप पूछ सकते हैं thank you class